Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बैगन की मसाले वाली सब्जी। फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत ही चटपटी बनती है और खाने में मज़ा आ जाता है। तो चलिए बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने लिए हैं ये छोटे साइज़ के गोल वाले बैगन और अब हम इन्हें चाकू की सहायता से इस तरह से इसमें चीरा लगा लेंगे। तो ये इधर से और ये दूसरे साइड से इसमें हम चीरा लगा लेंगे, नीचे तक हम इसे कट नहीं करेंगे। और चीरा लगाने से क्या होगा कि आपके इसके अंदर अगर कीड़ा वगैरह है तो वो भी दिख जाएगा। तो ये देखिए बैगन हमारा बिल्कुल ठीक है, फ्रेश है। अब हम कढ़ाई में दो टेबल स्पून तेल डालकर इसमें बैगन को इस तरह से डाल देंगे और इन्हें हम कुछ देर पका लेंगे। करीब थर्टी परसेंट तक इन्हें हम इसी तरह से पका लेंगे। तो इसे हम दस मिनट के लिए ढक देंगे धीमी आंच पे ताकि ये पक जाए। तो फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं और इस बीच मैंने इन्हें अच्छे से पलट भी दिया था। तो ये देखिए बैगन हमारे काफ़ी कुछ पक चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अब इन बैगन को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ये जो बाकी बचा हुआ तेल है इसमें हम एक टेबल स्पून तेल और डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, चुटकी भर अजवाइन और एक लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता और ये एक बड़ी इलायची जो बड़ी थी तो इसे मैंने आधी तोड़ ली है। अब इसे हम थोड़ा सा चला के हल्का सा कलर चेंज होने तक पका लेंगे और इसके बाद हम डाल देंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। तो ये प्याज को हम थोड़ा सा सौटे करेंगे, बहुत ज़्यादा हम इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसी तरह से इसे पका लेंगे। तो ये देखिए प्याज हमारी अच्छे से पक चुकी है, कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसी बीच में इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और उसे भी थोड़ा सा हम चला लेंगे। इसके बाद ये मैंने डाल दिया है तीन टमाटर जिसका मैंने पेस्ट बनाया था, इसे डालकर हम हल्का सा चलाएँगे और इसके बाद डाल देंगे मसाले। तो मसालों में मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। तो इन मसालों को हम डालकर अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं, पर मुझे कड़वा नहीं चाहिए इसलिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है थोड़ा थोड़ा सा। अब इसी समय हम इसमें डाल देंगे पानी। तो ये मैंने एक कप पानी डाला है और अब नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच गरम मसाला, इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाला हमारा अच्छे से मिल जाए। और इसे हम थोड़ा सा दो मिनट के लिए पकने देंगे और दो मिनट के बाद हम इसमें डाल देंगे बैंगन। तो फ्रेंड्स, बैंगन को हम इसी तरह से इसमें डाल देंगे और इसे हम तीन चार मिनट के लिए ढक्कन लगा के छोड़ देंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार मिनट बाद जब हमने ढक्कन खोला है तो अभी इसमें पानी भी काफ़ी है और इसे अब हमें पानी के साथ में और पकाना है। तो ये थोड़ा सा जो मसाला है हम बैगन के ऊपर फिर से अच्छे से पलट देंगे, जो पानी वाला मसाला है, ताकि इसमें बैगन के अंदर अच्छे से चला जाए। और इसे अभी हम और ढक देंगे। तो ये तीन चार मिनट के बाद फिर से मैंने ढका और देखा तो अब ये जो बगल से ये देखिए बबल्स आ रहे हैं। तो इस स्टेज पे सब्जी हमारी बिल्कुल परफेक्ट पक चुकी है, लेकिन एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सब्जी में बैगन जो है वो बिल्कुल से अच्छे से पक चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी कसूरी मेथी, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो ये लीजिए, मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, पर धीमे हाथों से मिक्स करिएगा वरना बैगन टूट जाएगा और हमें खड़े खड़े से बैगन चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसे अब हम कर लेते हैं डिश आउट। सब्जी हमारी बिल्कुल अच्छे से रेडी है। ये देखिए इसका कलर और टेक्सचर बहुत ही सुंदर दिख रहा है। तो ये लीजिए, मैंने सब्जी को कर लिया है डिश आउट। तो फ्रेंड्स, अब इस स्टेज पे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.